gadar 2 के डायरेक्टर Anil Sharma ने सनी देओल के साथ अपने बेटे को स्क्रीन पर भरपूर टाइम दिया है। Anil Sharma ने gadar 2 के जरिए एक तीर से दो निशाने साधे हैं। दोनों ही निशाने सटीक बैठे हैं। gadar 2 की कमाई भी 100 करोड़ के पार पहुंचने वाली है। साथ ही Anil Sharma के बेटे utkarsh sharma भी इस फिल्म के बाद स्टार बन गए हैं। सनी देओल के बेटे के रोल में नजर आए utkarsh sharma का किरदार भी इस फिल्म में काफी अहम है। सनी देओल के बेटे के रोल में utkarsh sharma गदर एक प्रेम कथा में भी नजर आए थे। अब gadar 2 में utkarsh sharma सनी देओल के साथ लीड रोल में नजर आए हैं। Anil Sharma ने अपने बेटे के करियर को भी उड़ान दी है। साथ ही फिल्म के सुपरहिट होने पर मालामाल हो गए हैं। Anil Sharma के बेटे utkarsh sharma भी लंबे समय से बॉलीवुड में अपनी जमीन तलाश रहे हैं। utkarsh sharma को अनिल ने फिल्म जीनियस के जरिए 2018 में लॉन्च किया था। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह गिरी थी। अपने पिता के डायरेक्शन में बनी डेब्यू फिल्म में utkarsh sharma की किस्मत नहीं चमकी थी। अब gadar 2 में उत्कर्ष स्टार बन सकते हैं। जीनियस में utkarsh sharma की एक्टिंग की काफी तारीफ हुई थी, लेकिन फिल्म कोई खास कमाल नहीं कर पाई थी। gadar 2 में उत्कर्ष को खूब स्क्रीन टाइम दिया गया है। हालांकि गदर में डायलॉग्स डिलीवरी को लेकर उत्कर्ष अपनी कोई छाप नहीं छोड़ पाए हैं।